आज हम समासास के बीए थर्ड सेमेस्टर MAPGT UGC NET के इस नई अध्याय में आपसे मिलते हैं और अध्याय का नाम है सामाजिक परिवर्तन प्रकार विकास प्रगति वक्रांति इसके अब इसको दो पार्टों में क्या गया पहला पार्ट आज हम इसको आगे बढ़ाते हैं आपने बहुत-बहुत प्यार आपने सभी वीडियो में दिया इसके लिए बहुत-बहुत धन्यवाद अगर वीडियो पसंद आए तो सब्सक्राइब अवस्चे कर दें शेयर लाइक कमेंट भी करें और आज की वीडियो में आगे बढ़ते हैं पहला कोश्चन है डार्विन के अनुसार उद्विकास की क्रिया विधी में जीव सन्रचना किस ओर चलती है सरलता से जटिल की ओर दूसरा कोश्चन है प्रिंसिपल आप सोस्योलोजी नामक पुस्तक के लेखक कौन है हर सामाजिक परिवर्तन का उल्ले किस ने किया था अगस्ट कॉम्टे यह सभी सीरीज यह सेमेस्टर थर्ड के समाजिक परिपर के लिए बहुत उपयोगी है आप इसका ध्यन बार बार करते रहें पेपर नजदी की है और में को आसा है कि आप इसमें अच्छे अंग प्राप् सामाजिक परिवर्तन का समाज सास्त्री किसे कहा जाता है काल माक्स को कहा जाता है कि मौडरनाइजेशन ऑफ इंडिया ट्रेडिशन पुस्तक के लेखक कौन है योगेंद्र सिंग है कौशन नमर 8 की तरफ बढ़ते हैं सामाजिक संदशना तथा उसके कार्यों में होने वाल चापिन ने सांस्कृतिक परिवर्तन को कितने भागों में विभाजित किया तो कौशन का उत्तर तो तीन पर सीमित हो जाएगा लेकिन तीन कौन-कौन से भाग हैं वो देखिएगा भौतिक संस्कृति अभौतिक संस्कृति और संयुक्त संस्कृति कोशन नमबर 10 की तरफ बढ़ते हैं सामाजिक परिवर्तन का उतकर्स रूप किसे माना जाता है क्रांती को माना जाता है कोशन नमर 11 की तरफ बढ़ते हैं वर्तवान भारत में लगवक कितने प्रतिशत जन्संख्या गरीबी रेखा के नीचे यानी BPL जीवन यापन करने को विवस है 30% कोशन नमर 12 की तरफ बढ़ते हैं जैव की उद्विकासी का सिध्धान किसने प्रतवादित किया चार्ल्स जार्विन ने और समाजवादी उद्विकास का सिध्धान दिया था हर्वर्ट इस्पेंसर ने जो हमने अभी पढ़ा था question number 13 की तरफ बढ़ते हैं ये भी important question है Morgan ने मानव समाज के उद्विकास को कितनी अवस्था में विभक्त किया तीन में किया तीन वे अवस्थाएं कौन कौन सी है जंगली अवस्था बरबर अवस्था और सभिता की अवस्था question number 14 है प्रगती वह है जो मानवी सुक में वर्द्धी करती है यह कथन किस ने कहा है लेश्टर वार्ड ने question number 15 की तरफ बढ़ते हैं फ्रांसीशी क्रांगती किस वर्स में हुई थी 1789 में परवार के उद्विकास क्रम का सिद्धान किस ने प्रसुत किया मॉर्गन ने किया वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपको एक बार फिर अन्रोथ कर दें कि अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब अवस्थ कर लें आपका प्यार बना रहे लाइक कमेंट शेयर अवस्थ करें अपने साथियों की करेंगे तो आपकी अपने आप मदद होगी अगले कुशन की तरफ बढ़ते हैं कुशन नमबर 17 तीन इस्तरों का नियम किस ने दिया था अगस्त कॉम्टे ने इसका नमबर 17 की तर viol बढ़ते हैं मौलिक रूप से अक्समात वें तिवर गति से होने वाले परिवरतनों से आमूल चूर परिवरतन लाने वाली क्या कहलाती है । कौशन नम्मर 19 की तरह बढ़ते हैं परंपरा के अंदर ही कुछ तत्व हैं जो परंपरा को बजलते रहते हैं इन तत्वों को योगेंदर सिंग समाश सास्त्री परिवर्थन के कौन से स्रोत कहते हैं ये हैं आंतिक स्रोत कौशाशन नबर 20 किसका है यह उन्हें उन सबसे अलग करती है जिन में परेस्पर स्लगारा के सम्मन्थ नहीं होता है यह जो एक दूसरे से Casey विवार के इस तरह भिन होते हैं यह कता हैं जिन्सबर्ग का जिसे जिन्सबर्ग भी बोलते हैं कौशन नमबर 21 यानि की समाजीक प कोशन नमबर 22 की तरफ बढ़ते हैं सामाजिक परिवर्तन का समाज सास्त्री किसे माना जाता है काल मांक्स को माना जाता है और कोशन नमबर 23 की तरफ बढ़ने से पहले लाइक कमेंट शेयर का फिर अन्रोद करते हैं आपका प्यार आप सभी स्टुडेंट्स का भरपूर मिल रहा है लेकिन इसको और बढ़ाईए ताकि हमारा उच्छा वर्दन होता रहे कोशन नमबर 23 की तरफ बढ़ते हैं क्रिया एवं परिवर्तन सदाइव उपस्तित सार्भों तत्य यूनिवर्सल फेक्ट है यह कथन किसका है डासन एवं गैटिस ने यह कथन दिया था कोशन नमबर 24 परिवर्तन का उच्छा पूर्ण स्वागत प्राय जीवन का एक ढंग हो गया है यह कथन किस ने कहा ग्रीन इसने कहा कि कई कारणों से सामाजिक परिवर्तन अवस्चंभावी और अपरहाय रहा है और रहेगा लाम ले ने यह बात कही थी लाम ले ने वीडियो पसंद आने पर लाइक कमेंट शेयर करते हुए चैनल को सब्सक्राइब कर सयोग करें मिसन मुस्कान के साथ पढ़ते रहिए मुस्कराते रहिए जै हिन जै भारत धन्यवाद अगली वीडियो में जल्द ही मिलते हैं